Good afternoon everybody. मेरा नाम Dr Mohit Bhandari है और मैं एक bariatric surgeon हूँ जो ओबेसिटी और वेट लॉस के लिए सर्जरीज करता है। आज हम एक बड़े ही गंभीर विषय पे बात करना चाहते हैं और एक बड़ा ही tragic इंसिडेंस कल हुआ जिसमें कि एक Kannada Actress की डेथ हुई है और कुछ जगह मीडिया में ऐसा सुनने में आया है कि फैट लॉस या वेट लॉस के लिए उन्होंने सर्जरी करवाई और उसके बाद ये अनफॉर्चुनेट इंसिडेंस हुआ। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि it's a very tragic incidence, बहुत अनफॉर्चुनेट है कि ऐसा हुआ। चेतना राज जी एवं उनके पूरे परिवार के साथ हमारी पूरी सहानुभूति है और डीपेस्ट कंडोलेंसेस। तो Chetana Raj ji 21 years old female, ये एडमिट हुई थी एक कॉस्मेटिक सर्जरी सेंटर पे और जो प्रोसीजर इनका हुआ था उसका नाम है liposuction. Liposuction एक plasticsurgery का प्रोसीजर है जिसमें कि लोग अपने बॉडी के कुछ हिस्से से फैट निकलवाते हैं और इससे कुछ inch loss संभव है। उस प्रोसीजर से उनको क्या कॉम्प्लिकेशंस हुए, आगे क्या कोर्स हुआ, उस पर मैं कमेंट नहीं करूंगा क्योंकि मुझे उसके बारे में पूरी जानकारी नहीं है। बट मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये प्रोसीजर जो उन्होंने कराया जिसका नाम liposuction है, ये एक weight loss procedure नहीं है। मैं पुराने वीडियो के माध्यम से भी बहुत सारे पेशेंट्स को ये क्लियर कर चुका हूँ कि liposuction is not a weight loss surgery. In fact ये बड़ा डेंजरस है और बड़ा दुखद भी है यदि कोई भी liposuction को weight loss surgery बोलता है और इसको वेट लॉस देने के लिए, वजन कम करने के लिए किसी भी मरीज को ऑफर करता है। Liposuction से कोई वेट लॉस नहीं होता। Liposuction बॉडी के किसी हिस्से में एक्सेस फैट हो उसको निकालने के लिए एक कॉस्मेटिक प्रोसीजर है जिससे कुछ समय के लिए कुछ inch loss जरूर हो सकता है, लेकिन वेट लॉस ना तो कभी होता है और ना उसके लिए ये liposuction प्रोसीजर बना है। अगर आप weight loss surgery कराना चाहते हैं तो उसके लिए जो सर्जरी होती है उसको bariatric metabolic surgery बोलते हैं, जो सर्जरी हम लोग करते हैं हमारे सेंटर पे इंदौर में और दूसरे भी पूरे भारत में जहाँ जहाँ हमारे सेंटर्स हैं। ये जो bariatric surgery होती है ये liposuction से बहुत अलग है। ये जो bariatric metabolic surgery होती है जो वेट लॉस के लिए होती है, इसमें पेट का आकार छोटा किया जाता है या खाना बाईपास किया जाता है या दोनों किए जाते हैं और इससे मरीज का बहुत ज़्यादा वजन कम हो सकता है। 20-30 किलो से लेकर 50, 60, 100 किलो तक भी इसमें मरीज का वजन कम हो जाता है। इस प्रोसीजर के बाद मरीज की जो खुराक है, जो आहार है, जो डाइट है, वो काफ़ी रिड्यूस हो जाती है क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया हम लोग पेट का आकार छोटा कर देते हैं। जो हम बाईपास करते हैं उससे शक्कर और फैट का सेवन यदि मरीज करता है तो उसका भी एब्जॉर्प्शन कम हो जाता है। तो काम की बात यह है कि ये जो प्रोसीजर जिससे कि ये बड़ा tragic इंसिडेंस बैंगलोर में एक Kannada Actress के साथ हुआ। ये weight loss surgery नहीं थी, ये liposuction था। कोई भी सर्जरी, चाहे bariatric सर्जरी हो या वो liposuction हो, हर सर्जरी को कराने से पहले सर्जन का एक्सपीरियंस, सेंटर पे दूसरे केसेस की सक्सेस स्टोरी, सेंटर का बहुत अच्छे से इक्विप्ड होना, जिसमें एक अच्छी बड़ी आईसीयू का होना, बहुत एडवांस्ड ऑपरेशन थिएटर्स का होना, अच्छी क्रिटिकल केयर की टीम होना, इसका बहुत ही आवश्यक है। हर तरह के सर्जिकल प्रोसीजर के लिए बहुत अच्छी बैकअप की टीम की आवश्यकता होती है। तो दो इंपॉर्टेंट मैसेजेस हैं पेशेंट्स के लिए। प्लीज वेट लॉस यदि आप चाहते हो, डायबिटीज का ट्रीटमेंट यदि आप चाहते हो, वजन से संबंधित काफी सारी बीमारियां जैसे कि स्लीप एपनिया, जोड़ों में दर्द, पीठ में दर्द, महिलाओं में मेंस्ट्रुअल इरेगुलरिटीज, माहवारी की प्रॉब्लम, ये सब समस्याएं यदि आपको हैं ओबेसिटी के कारण, तो plasticsurgery इसका सोल्यूशन नहीं है। मोटापे का सोल्यूशन liposuction नहीं है। मोटापे का सोल्यूशन या morbid obesity का सोल्यूशन सिर्फ bariatric सर्जरी है, weight loss surgery है और उसी को वेट लॉस के लिए मान्यता मिली है। ये मैसेज आज सुबह से काफी सारे फोन कॉल्स हमारे पास आए, काफी सारे मरीज कंफ्यूज हो जाते हैं liposuction और bariatric सर्जरी के बीच में, इसीलिए मैंने आज सोचा कि आप लोगों के बीच में कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मैं शेयर करूं। Thank you very much.